हलो फेंस नमस्कार कैसे हो आप सब आई होब कि आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों मैं उनितीस और आप देख रहें एनपेस दुबाई यूट्वीब चैनल तो गाईस आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि दुबाई में हिलफर की सरी कितना है क्या क्या काम करना पड़ता है और कैसे जो मिलेगा सब कुछ डियर से बताएंगे बाट आप लोग वीडियो पुरा देखिए का चैनल में नाचनल के सबस्काइबर साथ में गंटी का बिलेकर जरू पेस कर लिजिए ताकि आपको वर्कर से लिडियर वीडियो मिलती रहे तो चलिए वीडियो सुरू करते है तो गाई सबसे पहले बात करें कि अगर आप दुबाई में एजे हिलफर आना चाते है तो आपको किन किन बातों का ध्यान में रख करके आना चाहिए तो पहली बात है कि hard work अगर आपने अपने देश में hard work तो ये मोटा काम है यानि कि hard work है दूप में आपको करना पड़ेगा तो तूबई अगर आप ऐज़े helpर में آ रहे हैं तो आपको इन सब चीजों का ध्यान में रखर कियाना चाहिए कि हाँ मैं दुबई में जा रहा हूँ तो हमसे कोई भी काम करवा जाता है यहाँ पर क्लीनिक का काम करवा जाता है गड़ा खोदना का काम हो गया मूर चरवाने का काम हो गया ठीक है तो हेलफर के काम में अगर आएंगे तो आपसे कोई भी काम करवा जाएगा यहाँ पिर जो भी मेहनत वाला काम होता है हिलफर लोगों से करवा जाता है चाये गड़ा मानना हो गया पाइप डोना हो गया या कोई भी मेहनत का काम होता है ताबुक डोना हो गया मसाला बनाना हो गया तो सब हिलफर से करवाय जाता है काफी लोग कमेर्ट करते हैं दूबई में हिलफर में आना सही रहेगा की नहीं तो देखिए अगर आप आज़े हिलफर दूबई आना चाहते हैं तो आ सकते हैं कोई दिक्त नहीं है वो आपके उपर डिपेंड करता है लेकिन तो मेरे इसाब से हिलफर में ना करके, कोई काम सिख करके आंगे तो आप के लिए बेटर रहेगा, तो अब बात करें कि दुबई में हिलफर को जूब कैसे मिलेगा, तो देखिये, दुबई में एज हिलफर आने के लिए कई रास्ते हैं, अगर आपके पाचान में कोई अच्छा एजेंट है एजेंट के बारे में जानते हैं तो आप एजेंट से आ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन तो एजेंट अच्छा होना चाहिए ठीक है मैं कभी रिक्रमेंट नहीं करता है कि भाई आप एजेंट से आईए लेकिन तो आ और उपको कम पइसे में काम हो जाएगा, अगर आपको मैन पोफीस का मिल जाएगा City कि और आपकर सेड़ारी दुबभाई को वह स्टार्टिंग कितना मिलती है तो अभी के टाइम में कंपणी में जो मिलना मुस्किल है अभी के टाइम में सप्लाइज कंपणी में बहुत एजली जो मिल जा रहा है ठीक है लेकिन तो मैं नहीं मुस्क रहा है झाल सप्लाइज कंपणी में घंटे के साब से सहरी मिलता है टीक है एक दäreम का बाइस रृपिय-पचासवफश से चार दरम पांस दरम साड़े पांस दरम घंटा मिलता है इस से जादे आपको नहीं मिलेगा जितने घंटे डिटी करेंगे उसके इसाब से आपका सेलरी आएगा तो एमान की चलिए कि आप बहीने का बारा सव तेरा सव एजे हेलफर कमा सकते हैं पूरा ओबर टाइम मिला करके ठीक है अ आपका 17,000-18,000 रुपिया एजे हेलफर में बचेगा कमपनी में आएंगे तो कमपनी में जो स्टार्टेंग सेलरी मिलती है हेलफर को 900 से लेके 1100 दरम मिलता है ठीक है किसी कमपनी में 900 मिलेगा किसी कमपनी में 1100 मिलेगा लेकिन तो कमपनी में आने का फायदा यह है कि कमप आप हेलफर में आते हैं कमपनी में तो इंडिया का सेफली बाइस से 30,000 रुपे घर बेज सकते हैं ठीक है अगर आप सप्लाई कमपनी में आगे तो सप्लाई कमपनी में आपको बस सेलरी मिलेगा जो जितना घंटा आप काम करेंगे आपको अधर वाइस कोई भी विनिफिट नहीं मिलेगा रुम तो हर कमपनी आपको देती चाहिए सप्लाई कमपनी या कमपनी लेकिन तो खाने के लिए पैसा सप्लाई कमपनी नहीं देती है बस कमपनी देती है ठीक है और खाना भी कमपनी खिलाती है ना कि सप्लाई कमपनी खाना भी नहीं देती है लीप सेलरी आपको स्टार्टिंग में 900 द्रम मिलेगा सप्लाई कंपनी में आएंगे तो साड़े 4 द्रम से लेके 5 द्रम घंटा मिलेगा याने कि मान के चलिए खाने पीने के बाद आप इंडिया का असानी से 19 से 20,000 रुपे घर बेज सकते हैं ठीक है अगर किसी मैने में आपका अबर टा से 20,000 रुपे भी घर बेज सकते हैं तो ए रियालिटी है काफी लोग कमेश कर रहे थे दुबई में हेलफर की सेलरी कितना है तो गैस हेलफर की स्ट्राइटिंग सेलरी 900 से 1000 द्रम कंपनी में सप्लाई कंपनी में 4 द्रम साड़े 4 द्रम घंटा है और एक बात का ध्यान आप यalta आप अभी वीडियों बता रहा है अभी भी बता रहा है कि हाडवर्क अगर आप अपने धैस में हाडवर्क नहीं किये हैं ठीक हांदी में कि आप कि सबी हिलफर को काम धुल में मिलता है अंदर वी मिलता है लेकिन तो ज्यादे तर हिफलफर नहिए है और आपको बता दोड़ कि यहाँ पर अभी गर्मी का सीजन आने वाला है ठीक है तो यहाँ पर जो गर्मी पढ़ती यह ना गर्मी के टाइम में और तालीस उन्चास पचास टंपरेचर पहुंच जाता है ठीक है तेहां पर गर्मी बहुत ज्यादे पड़ती है आपको इन सब चीजों का ध्यान में रखर करके आना चाहिए कि अगर आप हिलफर में जा रहे हैं तो आपको कोई भी काम यहां पर करना पर सकता है क्लीनिंग स बहुत ही मुश्किलिया पर हो सकता है तो आई होप के वीडियो आपको पस्तान आई यह तो वीडियो को लाइक कर दिए चैनल को सस्क्राइब कर दीए शेयर कर दीचे ताकि और दोस्तों किसी वीडियो के मादें से जानकारी मिले तो दूबई आने से पहले उनको हर एक ची कि काम के टाइम में मुवायल नहीं उच कर सकता है इसके लिए रिप्लाई नहीं देता है साइड से रूम पे जाता है तो रूम पे जाने के बाद खाना खाने के बाद जब सोने जाता है तो आप लोगों से एक घंटे रिप्लाई करता है बात करता है एक घंटे के अंदर जिस आदमियों से बात करना पड़ता है ठीक है तो अगर जिनको रिप्लाई नहीं मिलगा उनसे छमा मंगता हूं आगे आने वाले दिनों में अपनों की रिप्लाई जरूर दूंगा तो नमस्कार मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कोईने जनकारी के साथ जैं हिंदे